हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आप सभी का आपके अपने YouTube channel P S classes पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे विद्युत परिपथ के लिए हम किन किन प्रतीकों का यूज करते हैं। तो आई स्टैंड बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं वीडियो लेक्चर की और समझते हैं बच्चों हम कि किसी विद्युत परिपथ के लिए हम किन किन प्रतीकों का यूज करते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो स्टैंड हम पहले हम समझेंगे कि विद्युत सेल का जो प्रतीक होता है वो क्या होता है, उसे हम कैसे बनाते हैं। तो देखिए स्टैंड पहले हम पढ़ेंगे विद्युत सेल का प्रतीक। किसका बच्चों? विद्युत सेल यानी इलेक्ट्रिक सेल। विद्युत सेल का प्रतीक देखो बच्चों कैसे बनाते हैं, ध्यान समझें। देखिए स्टैंड विद्युत सेल का जो प्रतीक होता है बच्चों, एक ये बड़ी लाइन होती है, एक ये छोटी लाइन होती है, ठीक है स्टैंड, और इधर से ये वायर होता है, मतलब तार होता है, संयोजक तार, ठीक है। अब देखिए बच्चों, ये जो आप प्रतीक देख पा रहे हैं, ये प्रतीक होता है बच्चों विद्युत सेल का। अब इसमें थोड़ी और बात आपको बताना जरूरी है, वो क्या है बच्चों, ये जो आपका बड़ा डंडा होता है, ठीक है, जो बड़ी लाइन आप देख पा रहे होंगे बच्चों, ये इसका सेल का पॉजिटिव टर्मिनल होता है, ठीक है। और जो छोटा डंडा आप देख पा रहे होंगे बच्चों, ये सेल का निगेटिव टर्मिनल होता है, जिसे आप लोगों ने सुना होगा, कहते हैं ज़्यादातर भाषा में एक ठंडा तार एक गर्म तार, ठीक है। तो ठंडे तार का मतलब क्या बच्चों, नेगेटिव टर्मिनल से है, गर्म तार का मतलब क्या बच्चों, पॉजिटिव टर्मिनल से है, ठीक है। तो ये जो आप सिंबल देख पा रहे हैं बच्चों, ये जो सिंबल है ये आपका विद्युत सेल का सिंबल है, ठीक है स्टैंड। अच्छा, अब हम बच्चों हम दूसरा जानेंगे कि हम बैटरी का प्रतीक क्या बनाते हैं, बैटरी का प्रतीक क्या बनाते हैं, ठीक है। चलिए अब आपको मैं बैटरी के बारे में आपको समझाता हूँ। तो देखिए स्टैंड, बैटरी का प्रतीक बनाने से पहले एक बार मैं आपको बताता चलूँ कि बैटरी को बनाते कैसे हैं बच्चों। बैटरी को बनाते समय बच्चों करना क्या होता है, सेलों को श्रेणी क्रम में जोड़ना होता है, सेलों को श्रेणी क्रम में जोड़ना होता है। जैसे कि आप स्क्रीन पर से एक सेल देख पा रहे हैं, ठीक है। अगर इसी जैसे कई एक सेल, ठीक है, अगर मैं उनको श्रेणी क्रम में जोड़ दूं तो जोड़ने के बाद क्या बनेगा, वो पूरा संयोजन, वो बच्चों बैटरी कहलाती है। क्या कहलाती है? बैटरी कहलाती है। चलिए अब मैं इसका प्रतीक बनाता हूँ कि बैटरी का प्रतीक कैसे बनाते हैं। तो देखिए स्टैंड, मैंने आपको क्या बताया, पहले मुझे सेल बनाना पड़ेगा। क्या बनाना पड़ेगा बच्चों, सेल बनाना पड़ेगा, ठीक है। मान लीजिए एक सेल ये हो गया, ठीक है। अब और दूसरा सेल बनाऊंगा मैं, ठीक है स्टैंड, ये दूसरा सेल हो गया, ठीक है, और बना लीजिए, ये तीसरा सेल हो गया, और बना लीजिए, ये बच्चों चौथा सेल हो गया, और बना लीजिए, ये पांचवा सेल हो गया, ठीक है। तो बच्चों आप देख पा रहे होंगे, ठीक है, इसके अंदर कितने सेल बना दिए, एक दो तीन चार पाँच हमने सेल बना दिए। तो बच्चों ये जो संयोग है, ये जो संयोग है बच्चों, ये ही संयोग क्या कहलाता है बच्चों, आपका बैटरी कहलाता है। अब देखिए इसका एक पॉजिटिव सिरा पॉजिटिव होगा, यानी ये बड़ा डंडा है, ये बच्चों आपका बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल होगा, ये आपका छोटा डंडा है, ये बैटरी का निगेटिव टर्मिनल होगा, ठीक है। सेलों की संख्या कम बढ़ती हो सकती है, आप तीन चार भी बना सकते हो, ठीक है, पास में आप लोगों को। लेकिन अगर सेल है तो केवल एक ही सेल जुड़ा होगा, ठीक है। लेकिन जब बैटरी की बात करते हो तो सेलों को श्रेणी क्रम में जोड़ देते हैं बच्चों, किसमें जोड़ते हैं, श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं। तो ये जो प्रतीक बन गया बच्चों, ये आपका बैटरी का प्रतीक बन गया, ठीक है। अच्छा, तीसरा बच्चों हम बात करेंगे, तीसरा बात करेंगे बच्चों हम प्रतिरोध के बारे में कि प्रतिरोध यानी रेजिस्टेंस का जो सिंबल होता है वो क्या होता है, ठीक है। तो चलिए समझाते हैं आप लोगों को।
तो देखिए बच्चों, हम बात करेंगे तीसरे प्रतिरोध के लिए बच्चों, प्रतिरोध। देखिए स्टैंड, प्रतिरोध का जो प्रतीक होता है वह क्या होता है, देखिए ये ध्यान समझे स्टैंड, ये आप लोगों ने देखा भी होगा ये। तो बच्चों ये जो होता है प्रतीक है, ये जो प्रतीक है बच्चों, ये आपका किसका प्रतीक है, ये आपका प्रतिरोध का प्रतीक है, यानी रेजिस्टेंस का जो प्रतीक है बच्चों ये होता है। समझ में आप लोगों को मेरी बात? जिसको हम आमतौर से कैसे लिखते हैं बच्चों, आर से लिखते हैं, कहाँ से लिखते हैं, आर से लिखते हैं। आपने पढ़ा भी होगा इसके बारे में काफ़ी, प्रतिरोध को हम आर से रिप्रेजेंट भी करते हैं। ठीक है स्टूडेंट। अच्छा, हम फोर्थ बच्चों बात करेंगे धारा नियंत्रक या परिवर्ती प्रतिरोध को। ठीक है, तो परिवर्ती प्रतिरोध को हम धारा नियंत्रक भी कहते हैं। चलिए मैं ध्यान समझा रहा हूँ, परिवर्ती, परिवर्ती प्रतिरोध, इसको बच्चों हम धारा नियंत्रक भी कहते हैं, धारा नियंत्रक, धारा नियंत्रक भी कहते हैं बच्चों इसको, इंग्लिश में रजिस्टॉर्ट कहते हैं इसको। ठीक है, इसका जो सिंबल होता है ध्यान समझिए, मैं इसका सिंबल इसी के आगे बनाऊंगा, ध्यान समझिए। देखिए एक और वायर है, बिल्कुल पहले आप रेजिस्टेंस बना दो, बिल्कुल आप पहले रेजिस्टेंस बना दो। तो देखो ये तो रेजिस्टेंस बन गया, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। ठीक है, अब इसमें ये एरो का चिन्ह इस टाइप से मार दीजिए। ठीक है, तो बच्चों ये जो कहलाता है बच्चों, ये आपका कहलाता है धारा नियंत्रक या परिवर्ती प्रतिरोध, धारा नियंत्रक या परिवर्ती प्रतिरोध। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आई होगी। और इसको बच्चों हम आर एच से लिखते हैं, क्या लिखते हैं बच्चों, इसको हम आर एच से लिखते हैं। ठीक है स्टूडेंट, इंग्लिश में इसको रजिस्टॉर्ट कहते हैं। I hope कि आपको समझ में आया होगा। ठीक है स्टूडेंट, अच्छा अब हम बच्चों पांचवें नंबर पर बात करेंगे खुली कुंजी की, खुली कुंजी की, है ना। तो खुली कुंजी देखिए कैसे होती है बच्चों, खुली कुंजी हम कैसे बनाते हैं, खुली कुंजी। तो खुली कुंजी के बच्चों दो प्रतीक हैं, ध्यान समझें, दोनों बताऊंगा मैं। देखिए खुली कुंजी को हम कैसे बनाते हैं, ध्यान समझें। देखिए स्टैंड, देखिए स्टैंड, खुली कुंजी का बच्चों एक प्रतीक तो ये होता है, ठीक है, और दूसरा प्रतीक क्या होता है, जरा मैं दूसरा बना, ध्यान समझें। दूसरा प्रतीक होता है ये वायर, माफ कीजिएगा ये। तो बच्चों ये अगर आपको सिंबल कहीं देखने को मिलता है तो इसका मतलब क्या है, या तो ये मिल जाए या फिर ये मिल जाए। ठीक है स्टैंड, याद रखना। तो दोनों ही सिंबल का के बच्चे आपके खुली कुंजी के प्रतीक होते हैं, क्या के खुली कुंजी, यानी जब ये ऐसी कंडीशन होती है तो सर्किट क्या होता है बच्चों, पूरा नहीं होता है। सर्किट क्या होता है, सर्किट जो मानता है यानी परिपथ जो माना बच्चों खुला परिपथ माना जाता है। तो खुली कुंजी का प्रतीक बच्चों ये होता है। एक होती है बच्चों आपकी बंद कुंजी, जब सर्किट क्या होता है पूर्ण होता है, तो बंद कुंजी का प्रतीक ध्यान समझिए, बंद कुंजी यानी क्लोज की। तो बंद कुंजी क्या होती है ध्यान समझे बच्चों। देखिए बंद कुंजी क्या होती है, देखो ये तो बच्चों ये जो आप प्रतीक देख पा रहे हैं, ठीक है, ये जो प्रतीक मैंने आपको बनाया बच्चों, ये आपका बंद कुंजी का प्रतीक है, ठीक है, ये खुली कुंजी का प्रतीक है, ये बंद कुंजी का प्रतीक है। अब आप सोच रहे होंगे इस टाइप का कैसे बनेगा, तो इस टाइप का भी देखिए मैं आपको बना के दिखा देता हूँ, इस टाइप का भी बनाते हैं इस चीज़ को, ठीक है स्टैंड, ध्यान समझे ये, और इस पर इस पर क्या करते हैं, इसको थोड़ा इस टाइप से मिला देते हैं मुझे, इस टाइप से, बस इसके कॉन्टैक्ट में आना चाहिए। तो ये भी क्या बच्चा आपका बंद कुंजी का प्रतीक है, लेकिन ज़्यादा जो जनरली आपको देखने मिलता है बच्चों ये वाला प्रतीक आपको देखने मिलेगा बंद कुंजी का। खुली कुंजी में देखो ये एक दूसरे को टच नहीं करते हैं, बंद कुंजी में एक दूसरे को टच कर जाते हैं, यानी इसके अंदर करंट फ्लो हो जाएगा, ठीक है, यानी सर्किट क्या है पूर्ण हो जाएगा इस टाइम, ठीक है। तो ये बच्चों प्रतीक आपका बंद कुंजी, खुली कुंजी, बंद मतलब ये बंद कुंजी का, ये आपका खुली कुंजी का प्रतीक, दोनों प्रतीक मैंने आपको बताया इस टाइम, ठीक है। अच्छा बच्चों अब हम बात करेंगे कि जब किसी सर्किट को, जब हम किसी सर्किट को पृथ्वी के कांटेक्ट में करते हैं, यानी भू संपर्कित कर देते हैं, तो उसका प्रतीक क्या होता है। चलिए आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अब मैं इसको थोड़ा इसको रब करूंगा ताकि मैं आगे बात आपको समझा सकूं स्टैंड, ठीक है। चलिए आप इसको नोट कर लीजिए स्टैंड, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब हम बात करेंगे जब कोई सर्किट क्या होता है पृथ्वी के कॉन्टैक्ट में होता है। तो चलिए मैं थोड़ा इधर को बता देता हूं आप लोगों को। देखिए तो सेवन नंबर पर हम बात करेंगे भू संपर्कित, भू मतलब पृथ्वी से संबंधित, ठीक है। तो कैसे करते हैं इसका प्रतीक देखिए, मान लीजिए ये कोई वायर आ रहा है, ये कोई तार आ रहा है, क्या आ रहा है बच्चों, ये कोई तार है, ठीक है। पहले बड़ी लाइन, फिर उससे छोटी लाइन, फिर उससे छोटी लाइन, और ये फिर सबसे छोटी लाइन बच्चों। तो ये जो आप देख पा रहे हैं बच्चों, ये जो छोटी छोटी लाइनें देख पा रहे हैं, तो ये जो प्रतीक है बच्चों, ये प्रतीक होता है बच्चों आपका पृथ्वी का। किसका होता है बच्चों, पृथ्वी का। मान लीजिए कोई सर्किट अगर ये ऐसा हुआ हुआ देखने को मिल रहा है जो आपको संधारित्र वाले केस में देखने को मिलता है, ठीक है, क्योंकि संधारित्र की एक प्लेट क्या रहती है, पृथ्वी से जुड़ी रहती है स्टैंड, ठीक है। तो ये जो प्रतीक होता है बच्चों, ये प्रतीक होता है बच्चों आपका पृथ्वी का प्रतीक होता है, ठीक है स्टैंड। अच्छा स्टैंड, अब हम बात करेंगे कि धारा मापी को कैसे बनाते हैं, फिर हम Amitar के बारे में समझेंगे, ठीक है। तो यहाँ तक का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। और यहाँ तक की वीडियो आपको समझ में आई स्टैंड, तो आप लोगों से मेरा विशेष रिक्वेस्ट है अपनी मेहनत का प्लीज़ वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसी अमेजिंग वीडियो आप लोगों के लिए कंटिन्यू लाता रहता हूँ, ठीक है। चलिए बात करेंगे आगे स्टैंड, अब मैं इसको देखिए रब करने वाला हूँ। तो अब हम बात करें बच्चों धारामापी यानी galvanometer के लिए बात करेंगे पहले। तो आठवां प्रतीक हम पढ़ेंगे धारामापी के लिए बच्चों, धारामापी, ठीक है, इसको galvanometer इंग्लिश में बोलते हैं बच्चों, galvanometer, ठीक है। तो इसका प्रतीक क्या होता है, ध्यान समझे स्टैंड, ठीक है। देखिए ये कोई वायर है, ठीक है, ये ध्यान समझिए, ठीक है, ये और बच्चों ये है इसका प्रतीक, इसको हम लिखते हैं जी से। किससे लिखते हैं बच्चों? जी। जी फॉर मतलब galvanometer को जी से लिखेंगे ना इंग्लिश में, ठीक है, तो जी। तो ये किसका प्रतीक बच्चों? ये प्रतीक बच्चों आपका galvanometer का यानी धारामापी का। तो आठवां प्रतीक क्या हो गया, ठीक है। अब नौवां प्रतीक हम बात जो बात करेंगे Amitar के लिए बच्चों, किसके लिए बात करेंगे? Amitar के लिए बात करेंगे। Amitar के लिए देखें तो फिर से देखिए, मैं पहले इसको लिख देता हूँ Amitar. Amitar का प्रतीक क्या होता है बच्चों, ध्यान समझें, ये वायर है, ये फिर से वही सर्कल, ये, ठीक है स्टैंड। तो कई जगह तो आपको ए ऐसे भी लिख दिया जाता है, ये भी Amitar का प्रतीक है। कई बार साइड में क्या होता है, केवल करंट की डायरेक्शन को दिखाते हैं, करंट किधर को फिल हो रहा है, ऐसे फिल हो रहा है कि कैसे, है ना, तो ठीक है। तो ये भी आपका, ये किसका प्रतीक बच्चों? आपका Amitar का प्रतीक है। इसका जो सिंबल होता है बच्चों ए होता है, ठीक है। इसको आप सीधा भी दिखा सकते हैं, इस सीधा दिखाओगे तो इसका मतलब ये है कि इस समय कोई भी धारा नहीं बह रही है, यानी ये शून्य विक्षेप की स्थिति में है। तो ये आपका जो प्रतीक है बच्चों आपका ये, ये आपका धारामापी का प्रतीक हो गया, ये आपका बच्चों Amitar का प्रतीक हो गया, ठीक है। अब हम बात करेंगे बच्चों voltmeter के लिए। किसके लिए बात करेंगे बच्चों? कि voltmeter का प्रतीक क्या होता है, नंबर दस, voltmeter. Voltmeter क्या होता है, ध्यान समझे, आगे बता रहा हूँ। ये वायर, ये, ठीक है, चाहे तो बीच में बी लिख दीजिए, चाहे साइड में एरो का चिन्ह लगा दीजिए, फिर नीचे बी लिख दीजिए, दोनों का मतलब एक ही होता है, ठीक है। चाहे तो आप ऐसे लिख लीजिए, चाहे आप ऐसे लिख लीजिए, ठीक है। तो ये क्या होता है बच्चों, ये आपका voltmeter का प्रतीक होता है। मुझे तो आपको समझ में आई होगी। तो ये आपका galvanometer, ये आपका Amitar, ठीक है, बस मेरे आप लोगों को, और ये आपका बच्चों voltmeter, ठीक है स्टैंड। अच्छा, तो ये हो गया दस। और ग्यारहवें नंबर पे एक बात कर लेते हैं कि संयोजक तार का प्रतीक क्या होता है, संयोजक तार, ठीक है। तो तार का जो प्रतीक होता है बच्चों, संयोजक तार का, जब हम तार बनाते हैं तो देखिए क्या मैं बता रहा हूँ, संयोजक तार के लिए बात करें, संयोजक तार, तो संयोजक तार का जो प्रतीक होता है बच्चों क्या होता है, वो ये होता है। सिंपली ये हम बना लेते हैं। ये क्या बच्चों आपका संयोजक तार का प्रतीक है। जैसे ध्यान से देखो, ये वायर है, ये वायर है, है ना, बीच में क्या आपका galvanometer है, ठीक है। तो ये वायर हो गया, है ना। जैसे ये देखो, ये वायर है, लोग इसी जैसा है, ये वायर है इसके जैसा है, ठीक है। बीच में ये Amitar लगा है, या galvanometer लगा है, या आपका voltmeter लगा है। तो जो संयोजक तार होते हैं, जो नॉर्मल तार होते हैं, ठीक है, तो वो कैसे बनाए जाते हैं बच्चों, इस प्रकार से बनाए जाते हैं। I hope कि आपको समझ में आया होगा। तो स्टैंड तो आज के इस वीडियो लेक्चर में बच्चों इतना ही। तो वीडियो लेक्चर कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है, ताकि मेरी कंटिन्यू वीडियो आपको समय से प्राप्त हो। इसलिए आपको बेल आइकन का बटन भी जरूर प्रेस करना पड़ेगा। ठीक है स्टूडेंट, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक।